हे नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Live Website Checking series में। आज की इस video में मैं किसी भी 5 यूज़र की website check करने वाला हूं और साथ में उनको ये भी बताऊंगा कि उनकी वेबसाइट में क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण उनको AdSense का अप्रूवल नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज किया था तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें किसी भी 5 यूज़र की वेबसाइट हो सकती है। और अगर आपको अपनी website check करवानी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको लिंक देनी है और साथ में screenshot देना है कि आपको क्या एरर आ रहा है। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको आगे बताया, मुझे बहुत ही ज़्यादा लोगों के मैसेज आ चुके हैं और मैं यहाँ पर सभी के मैसेज चेक कर लूँगा दो वीक्स में। तो यहाँ पर सभी की website check हो जाएगी सिर्फ दो वीक में। तो हम यहाँ पर नीचे से स्टार्ट करते हैं। दो वीक पहले इस भाई का वेबसाइट यहाँ पर मुझे सेंड हुआ है और उन्होंने मुझे यहाँ पर बताया है कि इनकी वेबसाइट में पोस्ट क्या है और क्या इनकी वेबसाइट है। तो दोस्तों, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इनकी वेबसाइट में क्या क्या चीज़ें हैं, इनको क्या एरर आ रहा। तो यहाँ पर इनको low value content का एरर आ रहा है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, सभी के लगभग यही मैसेज है कि उनको low value content का एरर ही आता है। अब मैं यहाँ पर इनकी वेबसाइट है वो भी चेक कर लेता हूँ और इन्होंने यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी वेबसाइट में दस पोस्ट है और वो दूसरे ब्लॉग से ली गई है, यहाँ पर साफ लिखा हुआ है। और यहाँ पर मैन्युअली साइट इंडेक्स किया है, robot dot T X T add किए हैं। तो अब यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं इनका robot dot T X T और साइट मैप सही है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी वेबसाइट ओपन हो चुकी है और इनकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पर एकदम सही से ओपन हो चुकी है। अब हम यहाँ पर इनकी वेबसाइट देख लेते हैं कि इनकी वेबसाइट सही है या फिर नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले low value content का एरर है, इसलिए मुझे इनका साइट मैप और robot dot T X T file check करनी पड़ेगी कि उसमें कोई एरर है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैंने इनका साइट मैप है वो चेक कर लिया है तो एकदम सही है। और ये जो वेबसाइट है वो है ब्लॉगर पर, तो इनकी जो एरर है वो इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो जो भी ब्लॉगर्स वाले हैं वो इस वीडियो को, यानी कि ये वेबसाइट जो चेक हो रही है उसको ध्यान से देख लीजिए और इसका robot dot T X T file और इनकी जो साइट मैप है वो कॉपी कर ले। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आप, गड़बड़ यही है कि इनका साइट मैप है, यानी कि इनका robot dot T X T file है वही गलत है, इसलिए इनको low value content का एरर आ रहा है। तो भाई मैं आपको बता दूं कि जो robot dot T X T file है वो कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको ये दो बीच में एक स्पेस दिख रही है वो रिमूव करनी है और उसके बाद आपको यहाँ से ये सारा यहाँ से हटा देना है, ये किसी काम का नहीं। और यहाँ पर एटॉम लिखा है उसके बदले आपको साइट मैप लिख देना है। बस इतना सा काम करना है तो आपका साइट मैप और robot dot T X T file सही हो जाएगा और आपका जो एरर है वो भी सॉल्व हो जाएगा।
और अगर आपने वेबमास्टर टूल में यही साइट मैप यहाँ डाला है जो यहाँ पर लिखा हुआ है तो वो रिमूव कर दीजिए और वहाँ पर जाके आपको site map dot X M L डालना है तो आपका एरर है वो ईजिली सॉल्व हो जाएगा। इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि ब्लॉगर वाले को ये जो एरर है वो कैसे फिक्स करना है। अभी भाई मैंने आपको जैसा बताया है वैसे आप अपना robot dot T X T file और साइट मैप दोनों चेंज कर दीजिए, आपका एरर है वो सॉल्व हो जाएगा। बाकी रही आपकी कंटेंट की बात, अगर कंटेंट आपका सही होगा तो आपको डेफिनेटली एडसेंस का अप्रूवल है वो मिलना ही मिलना। भाई आपकी वेबसाइट एकदम सही से कस्टमाइज़ की हुई है और आपने कंटेंट भी है वो भी सही डाला है। अगर आपकी जो इमेज है वो कॉपीराइट वाले हैं तो वो चेंज कर दीजिएगा, नहीं तो आपको हो सकता है पॉलिसी वायलेशन का एरर आ जाए। तो अगर आपने इमेज जो भी गूगल से डाले हैं वो आप चेंज कर सकते हैं, अगर नहीं डाले हैं तो आपके सारी चीज़ें सही है, आपको डेफिनेटली एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। सिर्फ आपको robot dot T X T file में चेंज करना है और वेबमास्टर टूल में, बस इतना ही आपको करना है। अब यहाँ पर हम दूसरी वेबसाइट चेक करते हैं। तो दूसरी वेबसाइट यहाँ पर इन्होंने भेजी है और इनको भी दो बार low value content का एरर आया है और यहाँ पर इन्होंने बताया कि मुझे दो बार कंटेंट आया और 40 प्लस पोस्ट इन्होंने डाली है। पर भाई आपने यहाँ पर शायद लिंक सेंड नहीं की है तो मैं यहाँ पर आपकी वेबसाइट चेक नहीं कर सकता। अब मैं यहाँ पर तीसरी वेबसाइट देख लेता हूँ कि इनकी वेबसाइट में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये वेबसाइट है इनकी और इनकी वेबसाइट में इन्होंने मुझे पूछा है कि न्यू वेबसाइट है और सब ठीक है क्या, देखकर बताना। तो भाई यहाँ पर आपने मुझे बताया नहीं कि एरर क्या है, तो मैं कैसे चेक करूँगा कि आपकी वेबसाइट एडसेंस के लिए रेडी है या फिर नहीं। और एक बार मैं आपको देख लेता हूँ कि कंटेंट का अगर आपको प्रॉब्लम है तो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट कर देता हूँ कि कंटेंट आप किस तरीके से डालोगे। तो सबसे पहले तो भाई आपकी वेबसाइट बिल्कुल एडसेंस रेडी नहीं है, क्योंकि आपका मेनू सही नहीं है, ना ही आपका कस्टमाइजेशन सही है। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ों करनी पड़ेगी, ना ही आपका फुटर सही है, पेज तो आपने सारे के सारे बनाए हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। आपकी लिंक्स भी सही नहीं है, यहाँ पर आपने मोबाइल फ़ोन वाली लिंक ऐड की है, आपको मोबाइल फ़ोन वाली नहीं, परंतु जो आप पीसी में यूज़ करते हैं वो लिंक डालनी है। तो वो चीज़ आप ध्यान रखें कि इनमें अगर लिंक में एरर होगा तो भी आपको एडसेंस में पॉलिसी वायलेशन का एरर आ जाएगा। बाकी रही आपके कंटेंट की बात, तो कंटेंट तो आपने सही डाला हुआ है, कंटेंट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका कस्टमाइजेशन बिल्कुल गलत है तो उसको आप सही कर दीजिए, उसके बाद आपको एडसेंस का अप्रूवल है वो डेफिनेटली मिल जाएगा। अब दोस्तों हम आज की तीसरी वेबसाइट यहाँ पर चेक कर लेते हैं और यहाँ पर इनकी वेबसाइट है उसमें low value content का एरर आ रहा है। तो भाई सभी को low value content का ही एरर ज़्यादातर आ रहा है एडसेंस की तरफ से। तो उनका कंटेंट तो आप देख लोगे कि इन्होंने इनकी जो वेबसाइट है इसमें बहुत ही ज़्यादा पोस्ट है, तो उनका कंटेंट है वो लो वैल्यू वाला बिल्कुल नहीं है। भाई आपने कस्टमाइज भी अच्छे से किया है, सारी चीज़ें सही है, लेकिन आपका robot dot T X T file और आपका साइट मैप रॉन्ग होगा, इसलिए ही आपको ये एरर आ रहा है। तो मैं सबसे पहले तो आपका साइट मैप देख लेता हूँ कि आपका साइट मैप सही है या फिर नहीं। तो हम यहाँ पर इनका साइट मैप देख लेते हैं, तो आप देख सकते हैं इनकी कितनी ज़्यादा पोस्ट है।
फिर भी इनको low value content का एरर आ रहा है। ये हो रहा है सिर्फ और सिर्फ इनके robot dot T X T file की वजह से। तो हम यहाँ पर इनकी robot dot T X T file है वो देख लेते हैं वो सही है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो robot dot T X T file है वो भी बिल्कुल गलत है, इसलिए इनको ये जो एरर है वो आ रहा है। तो भाई आपको भी मैं बता रहा हूँ कि आपको यहाँ से जो एक्स्ट्रा चीज़ है यानी कि ये क्वेश्चन मार्क से इतना ये आपको रिमूव करना है और ये जो एटम लिखा है वहाँ पर आपको site map dot X M L लिखना है और यहाँ पर एक स्पेस है अलाउ और साइट मैप के बीच, वो रिमूव करनी है। और तीसरी बात कि आपको अपना साइट मैप है वो वेबमास्टर टूल में site map dot X M L करके ही डालना है, ये आपका नहीं होना चाहिए। अगर आपने ये डाला है तो वहाँ से रिमूव कर दीजिए। मैं आपको एक ब्लॉगर की वेबसाइट है उसका दिखा देता हूँ कि साइट मैप यानी कि robot dot T X T file कैसा होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको एक वेबसाइट ओपन करके दिखा देता हूँ। ये वेबसाइट मेरी ही है, ये आप सभी को पता है। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ और इसका robot dot T X T file आप देख लीजिए। Robot dot T X T file कैसा होना चाहिए वो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए ये साइट मैप, ये robot dot T X T file और ये robot dot T X T file में क्या अंतर है, यही चेंज आपको करना है। इस प्रकार का ही आपका होना चाहिए और वेबमास्टर टूल में आपका साइट मैप है वो भी इसी प्रकार का होना चाहिए, तभी जाके आपको low value content का एरर है वो नहीं आने वाला। तो भाई आप सबसे पहले जाकर ये चेंज कर लीजिए। ब्लॉगर सेटिंग में आपको robot dot T X T file का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके बाद आप अप्लाई करेंगे तो आपको ये एरर है वो बिल्कुल नहीं आने वाला। तो दोस्तों हमने यहाँ पर तीन वेबसाइट चेक कर ली है। अब मैं देख लेता हूँ आगे कोई वेबसाइट भेजी गई है या फिर नहीं। तो यहाँ पर भाई आपकी वेबसाइट चेक हो गई है। अब मैं यहाँ पर इनकी वेबसाइट देखता हूँ और इनको भी low value content का एरर आ रहा है। तो हम इनकी वेबसाइट है वो भी एक बार देख लेते हैं। अगर ब्लॉगर पर है तो यहाँ पर इजीली हो जाएगा, अगर वर्डप्रेस पर है तो इनको थोड़ा चेंजेस ज़्यादा करने पड़ेंगे। इनकी वेबसाइट बिल्कुल सही है, इनके फुटर में थोड़ा गड़बड़ है तो भाई फुटर में यहाँ पर आप कुछ डाल दीजिए या फिर ये दोनों चीज़ें रिमूव कर दीजिए तो आपका फुटर अच्छे से दिखेगा। और वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप अपना फुटर है वो यूज़र फ्रेंडली कर दीजिए जिससे कि आपको adsense approval में प्रॉब्लम ना हो। और बाकी जिस जो आपके इमेज है वो कॉपीराइटेड लग रहे हैं सारे गूगल से डाउनलोड, तो आपको अपने इमेज है वो भी चेंज करने पड़ेंगे। आपका मेनू बिल्कुल सही है, लेकिन अपने मेनू में जो अपने पेजेस है अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस और प्राइवेसी पॉलिसी वो नहीं डाले तो वो भी आपको डालने ज़रूरी है। तो मेनू में आप पेजेस ऐड कर दीजिए, बस इतना करना है। लेकिन आपका जो एरर है वो आपके साइट मैप और आपके robot dot T X T file की वजह से आ रहा था, वो दोनों मैं एक बार चेक कर लेता हूँ सही है या फिर नहीं।
तो दोस्तों यहाँ पर इनका साइट मैप है, मैंने ओपन कर लिया है। ये रैंक मैथ एसईओ यूज़ कर रहे हैं और इनका साइट मैप अच्छे से बना हुआ है। तो राइट इनका साइट मैप में कोई भी एरर नहीं है। अब हम इनकी जो robot dot T X T file है वो देख लेते हैं बनी हुई है या फिर नहीं। तो robot dot T X T file है और ऑटोमेटिक जनरेट हो जाती है और आप देख सकते हैं इनकी robot dot T X T file भी जनरेटेड है। बीच में एक सिर्फ और सिर्फ स्पेस देखने को मिल रही है। तो भाई ये स्पेस आप रिमूव कर दीजिए, ले, लेकिन वर्डप्रेस वालों को ये स्पेस रिमूव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो साइट मैप है, ये जो robot dot T X T file है वो ऑटोमेटिक जनरेट होती है और वो वहाँ पर सही होती है, क्योंकि यहाँ पर इनका साइट मैप और robot dot T X T file दोनों एक ही प्लगइन से जनरेट होता है, तो दोनों मैच ही होता है। तो आपको कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको अपने वेब मास्टर टूल में जाना है और वहाँ पर अपने वेब मास्टर टूल में आपने साइट मैप डाला होगा तो वहाँ से रिमूव कर दीजिए, क्योंकि आपका साइट मैप ऑलरेडी जनरेटेड है। तो आपको दो साइट मैप की वजह से low value content का एरर आ रहा है, तो वहाँ पर जाकर आप अपना साइट मैप डाला है वेब मास्टर टूल में, वहाँ से रिमूव कर दीजिए, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वर्डप्रेस वालों को मैं बताना चाहूँगा कि आपको दो साइट मैप नहीं रखने हैं, नहीं तो आपको low value content का एरर आएगा ही आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने चेक कर ली। अब मैं जितने भी यहाँ पर low value content वाले होंगे उन सभी को डायरेक्ट यहाँ पर चेक करके बता दूंगा। अगर उनका जो एरर है वो साइट मैप की वजह से है तो मैं डायरेक्ट बता दूंगा कि आपको कैसे करना है। और बाकी जो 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 लोगों ने मैसेज किए हैं उन सभी की वेबसाइट भी, भी नेक्स्ट video में मैं चेक कर।
दोस्तों I hope जिन लोगों को भी मैंने चेंजेस करने को बोला है वो अपने चेंजेस कर लेंगे और उनका जो एरर है वो सॉल्व हो जाएंगे और आगे जाके उनको एडसेंस का अप्रूवल भी मिल जाना है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी है वो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।